Hey everyone, this is Rupali and welcome to bedlearners. आज आप लोगों की नोटिफिकेशन है कि Maharishi Dayanand university, it means MDU की रोहतक की यूनिवर्सिटी की आपकी B.Ed की nd year की डेट शीट आ चुकी है। जो भी बच्चे ने एग्ज़ाम दिया था 2020 में, उनका जो बच्चों का Reappear का एग्ज़ाम होना था, अब यहाँ पर उनकी डेट शीट आ चुकी है, थ्योरी डेट शीट। अब ऑनलाइन एग्जामिनेशन नहीं है आप लोगों का, रिटन एग्जामिनेशन है। तो यहाँ पर आपकी ये जो आप डेट शीट देख रहे हो, यहाँ पर सब चीज़ लिखी हुई है। आपका जो सब्जेक्ट है twenty seventh of March 2021, twenty seventh March से आप लोगों का पेपर स्टार्ट है। और यहाँ पर टाइमिंग्स जो गिवन है आप लोगों की वो है 2 बजे से 5 बजे तक। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे लिखा है कि सेंटर जो सेंटर ऑफ एग्जाम क्या होगा, आपकी स्लिप पर, रोल नंबर के स्लिप पर मेंशन होगा, वहाँ पर आपके रोल नंबर के अकॉर्डिंग होगा। पेपर कोड आपका फर्स्ट है ये, और पेपर आईडी ये है आपकी। और ये इसकी जो डेट है वो है आपका 27 मार्च को, 2 से 5 के 3 घंटे का आपका एग्जाम होगा। Knowledge and curriculum first subject. Second आपका एग्जाम है थर्टीएथ मार्च को, तो 30 मार्च को Assessment for learning का जो आपका पेपर कोड सेकंड है, 2 से 5 का 3 घंटे का इसका रिटन एग्जामिनेशन होगा। जिस भी बच्चे के पेपर में री आई है तो उसको दोबारा से पेपर देना होगा, ये उस उन लोगों की डेट शीट है। 31 मार्च को आपका क्रिएटिंग एंड इंक्लूसिव स्कूल है, इसके अंदर आप लोगों के पास टाइमिंग्स नहीं है, टाइम नहीं है, अगले दिन ही आपका एग्जाम कंडक्ट कर दिया गया है। थर्ड पेपर है आपका 3 घंटे का। नेक्स्ट है 1 अप्रैल को यहाँ पर लैंग्वेज अक्रॉस द करिकुलम जो आपका 4A है, जिसका आपका एग्जाम वन एंड हाफ आवर का होगा ये। और नेक्स्ट है अंडरस्टैंडिंग डिसिप्लिन एंड सब्जेक्ट्स, ये भी आपका वन एंड हाफ आवर का होगा। तो आपको ये दोनों सब्जेक्ट प्रिपेयर करने होंगे, एक ही दिन आपका पेपर है। तो बहुत छोटी सी बुक है पर आपको प्रिपेयर करना होगा, दो दो यूनिट सभी बुक के अंदर है। नेक्स्ट है आपका 2 अप्रैल। तो अब आप देख रहे हो कि यहाँ से आपको एक भी दिन की छुट्टी नहीं मिली है, जिसका भी एग्जाम अगर कॉन्टिन्यूस है सभी में री आई है, जिसने पहले दिया भी नहीं था तो वो भी दे सकता है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शनल है, जिस भी बच्चे का यहाँ पर, अ, जेंडर गाइडेंस या फिर हेल्थ फिजिकल एजुकेशन में आपका ऑप्शनल था, जिन बच्चों का जॉन सा पेपर था वो आपको चूज करना है। और जेंडर स्कूल एंड सोसाइटी सभी का यहाँ पर सेम है। तो यहाँ पर आपका ट्वेंटी, अ, सेकेंड अप्रैल को इसका एग्जाम होगा आपका fifth A and fifth B, इसका जो पेपर कोड है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और यहाँ पे सब चीज़ मेंशन है कि आपको क्या-क्या चीज़ें आप लोगों को रिक्वायर है कि आपको यहाँ पर नेशनल गाइडलाइंस फॉलो करनी है कोविड नाइन्टीन की। थर्मल स्कैनिंग होगी आपकी जब आपका एग्जामिनेशन सेंटर में आप जाओगे। तो no student will be allowed to enter the examination centre without wearing mask. अगर आपने मास्क वियर नहीं किया होगा तो आपको वहाँ पर एंटर करने की यहाँ पर आपको परमिशन नहीं दी जाएगी। तो अपने मास्क लेके जाना, सैनिटाइजर की बॉटल लेके जाना, ग्लव्स लेके जाना एंड ऑन वाटर बॉटल आपको अपनी वाटर बॉटल भी लेकर जानी है।
नेक्स्ट है the students will have to report the examination centre at least one hour before. आपको यहाँ पर पेपर स्टार्ट होने से पहले एक घंटा पहले पहुंचना है। इट मीन्स आपका दो बजे पेपर स्टार्ट होगा तो एक बजे तक आप लोगों को पहुंच जाना है वहां पर। Next, no students having mobile phone और एनी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स। किसी भी बच्चे के पास इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स नहीं होने चाहिए, कोई भी कैलकुलेटर, मोबाइल फ़ोन ये वहाँ पर अलाउड नहीं है। Before answering the question the candidate should ensure that they have been supplied the correct question paper. कि आपको आंसर शीट फिल करने से पहले आपको वहाँ पर क्वेश्चन पेपर का कोड देख लेना है कि आपको करेक्ट प्रोवाइड किया गया है या नहीं किया। The use of simple calculator is allowed. Exchanging of calculator, eraser, pen, pencil, वहाँ पर वो चीज़ अलाउड नहीं है। अब आप देखिए जो आपका सेकंड पेपर है Assessment for learning का, तो आपके लास्ट में थोड़ा सा प्रैक्टिकल पार्ट है, तो उसके लिए आप इलेक्ट्-, सिंपल कैलकुलेटर लेके जा सकते हो और अब वहाँ पर एक्सचेंज नहीं करना है, इरेजर, पेन, पेंसिल वहाँ पर अलाउड नहीं है, तो सिर्फ अपना आप बॉल पॉइंट का पेन लेके जाइएगा और वहाँ पर अपनी वाटर बॉटल, सैनिटाइजर, सब चीज़ ये चीज़ लेके जाइएगा। एडमिट कार्ड लेके जाना है आपको वहाँ पर, तो वो चीज़ वहाँ पे देखी जाएगी। तो ये थी आपकी आज की नोटिफिकेशन जो आपकी थ्योरी डेट शीट है आपकी B.ED nd ईयर की, और वो यहाँ पर लिखा है ओनली रीअपियर। जिनका रीअपियर था कि उन्होंने दोबारा देना है या पहले वो नहीं दे पाए थे, तो उन लोगों के लिए डेट शीट है। और जो आपका मोड ऑफ एग्जामिनेशन रहेगा वो रहेगा ऑफलाइन, अब ऑनलाइन नहीं है, डिस्क्रिप्टिव आपको देना होगा, वहाँ पे डिस्क्राइब करना होगा। क्लियर। और ये मेंशन्ड है mdu university की डेट शीट है रोहतक की। चलिए भाई फिर अपना प्रिपेयर करना स्टार्ट कर दीजिए, अब तो आपकी डेट शीट आ चुकी है। Thank you so much.